भारत का उड़ता ताबूत Flying_Coffin के नाम से जाना जाने वाला मिग 21 बाइसन विमान एक बार फिर बाड़मेर में गिर गया। इस प्रकार के क्रैशेस को रोकने के लिए फाइनली अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि 2024 से इसे रिटायर्ड कर दिया जाएगा। यह विमान उन्नीस में भारत रशिया से परचेस कर रहा था। आज उसको लगभग 60 साल से ऊपर हो गए, लेकिन अब समय आ गया है इसको रिटायर करने का। इस बाइसन विमान के कारण लगभग 200 पायलट और 50 आम नागरिकों की मृत्यु हुई। अब हम देखेंगे कि कौन सा वो विमान है जो इसका रिप्लेसमेंट करेगा। भारत के उस विमान का आपको नाम बताना है। Thank you so much.